लोग सभा चुनाव संपन हो चुका है और देखा जाये तो उत्तर प्रदेश में बीजेपी को सबसे जादा नुकसान हुआ है सबसे बड़ा जटका लगा बीजेपी की सीटे आधी हो गई जिसकी समिक्षा बीजेपी लगातार कर रही है दरसल तीन टीमें बनाई गई और टीमों के जरिये बीजेपी फीडबेक ले रही है वजह जानने की कोशिश कर रही है कि आखिर वो कैसे चुनाव हार गई यहां पर उत्तर प्रदेश में और इतना बड़ा नुकसान कैसे हुआ हला कि इसी सीज को समझने के लिए इस वक मैं लखनव के हजरत गंजबे हूँ सीथे लोगों से सवाल पूशेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि बीजेपी ने जो नारा दिया कि अब की बार 400 पार या फिर समविधान आरक्षन को लेकर जो एक नेरेटिव चलाया विपक्ष ने क्या उसकी काट बीजेपी नहीं ढून पाई या जो तमाम चीजें जो वज़ा निकल कर सामने आ लिए है कि उसी पर चर्चा करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि सबसे बड़ी वज़ा क्या मानते हैं वो जिस तरीके से 400 पार का नारा दिया बीजेपी ने आपको लगता है कि ये नारा बीजेपी को ले डूबा यूपी में देखे बीजेपी का के पास कोई संबैधानिक प्लान नहीं होता वो केवल निगेटिव प्लान की रचना करती है चुकि ये देश और प्रदेश जो है निगेटिव बीजेपी के प्लान में सिगार हो चुका था आप हिंदूस्तान और उत्तर प्रदेश की जनता बीजेपी का भिकल्प ढून रही थी बीजेपी का मानना था कि हम 400 पार होंगे बीजेपी उत्तर प्रदेश में मान रही है कि 80 पार आप मैं बार बार आपके चैनल पर ये कहता आया कि 85 से 60 सीटी इंडिया गठबंदन का था मैं निरंतर इस बात को कहता रहा लेकिन गाजियाबा से लेकर के गाजीपुर का एक-एक लोग शभा का चाहे नवजवानों से बात कर लीजिए, किसानों से बात कर लीजिए मजदूरों से बात कर लीजे गरीबों से बात कर लीजे फटहालों से बात कर लीजे सब का एक ही बात थी कि ये सरकार जो है जनहित में एक प्लान दस साल में नहीं दिये इस सरकार को बतलना है और इंडिया गठबंदन को जीताना है ये देश के दलितों की जीत है, सोशितों की जीत है, पिडतों की जीत है, नवजवानों की जीत है, और महिलाओं की जीत है, इंडिया कटबंदा नहीं लड़ा है, ये प्रदेश की आवाम ने फैसला करके भारती जन्ता पार्टी के पालशी को नपाक पालशी को तार-तार करक आगे छोड़ दिया है अब मैं समझता हूं कि इनका ढूलने की जरूरत नहीं है आप का जहां आधार है जिस बेश से आपने अपना मंजिल की दूरी टै की है उस आधार को जनता ने आपके नपाक सपने को चकना चूर करके बंबाट कर दिया है अब समीच्छा की अब जरूरत नहीं है अब आपको आपका ग्राफ निरंतर गीरता जा रहा है अध्य हजार 27 का जो सपना इनका है 27 में इनका जो है 40-60 बिदान समा में रहना है ये बात नहीं है देखे मैं फिर आपको बता रहा हूँ ये बात नहीं है ये भी एक उसका हिस्सा है महंगाई बेरोजगारी महिलाव पेर त्यचार और भरस्टा चार बेरोजगारी पर तो हर बार चुनाव होता है इस बार हो गया हर बार चुनाव होता है हम लोग भी 15-20 साल हो गये चुनाव कवर करते हर चुनाव में नारा होता है महंगाई और बेरोजगारी को हटा है इस बार जादा हो गया था क्यूंकि आदमी बेरोजगार था गरीब हो को रहा था अमीर अमीर हो रहे थे इनके पास कोई पॉलेसी नहीं था आपको बता दें अभी आठारा लाग में से मिज़ बन हो गए चोवन लाग लोग बिरेज़गार हो गए नीट का मामला देखिए इसी चारीके साथ साल में सतर पेपर लीग हो रहे थे आप समीधान को बात नहीं सुनना चाहते आप समिक्षा मत करिए आप बेरोजगारी पर कोई बात बोलें आपको पेपर लीग हो आप कोई बात बोलें मनीपूर में इतना मामला हुआ आपको बोलें आपका भरष्टा चार इतना बढ़ाता आपने समीधान को बदल के कानून लाया था इलक प्लेट फॉर्म में दिवार गिर जा रही है आप बरेटर चार कर रहा है आप नीट में इतना बड़ा कर रहा है आदमी को दिख नहीं रहा है बच्चे रास्ते में आप लाठी चला रहे हो आप बताईए नो 2020 में नीट में छे नंबर आया था एक लड़की को उसको उसको लड़की ने उसकी माँ बाप ने री एक्जाम कराया पांसो नंबे नंबर लिकला उनका आप बताईए उनको छे नंबर दिया यही सब मामला था यह इनके जाने से आपने लोगों की बात सुनी आपको क्या लगता है कि यूपी में बीजेपी की कम सीटे आई इसके पीछे सबसे बड़ी वज़ा क्या है रही है कि एक तो जातिवाद का फैक्टर जबदस चला एक नरेटीव चलाया विपक्ष ने सम्मिधान और आरक्षण को लेकर बीजेपी उसकी कार्ट नहीं ढून पाई हां सही करें उसकी कार्ट बीजेपी ढून नहीं पाई जबकि सम्मिध सम्मिधान को बदलने के लिए बहुत बड़ी ताकत की आउसकता पड़ती है अगर बीजेपी बदलती लेकिन ऐसा बीजेपी का सोस नहीं रहा कि सम्मिधान बदलने का लेकिन उसको एक हवा दे दिया गया विपक्ष की तरफ से हवा ऐसा दिया गया कि वह आम जन्मानस के दिमाग में बैड़ गया कि हो सकता ही है अगर 400 सीट पार कर गए तो यह सम्मिधान बदल देंगे और बहुत सी चीजें बदल देंगे वह आपको लगता है और जो बीजेपी ने नारा दिया था 400 पार का नारा कहा जा रहा है कि वह भी बीजेपी के लिए घातक साबीत हुगा कि बीजेपी के कार्करताओं को लगा कि अब तो 400 सीटे आहीं रही है तो फिर मेहनत करने का जरूरा है हां यह सही है कि चार्सु पा इस बार नहीं रही क्योंकि छे मैने पहले ही भगोजी ने जो बात मोदी जी से उसाजी से कह दी थी उसको इन लोगों ने निगलेट कर दिया नहीं तो यहां यूपी में भी पूरी सीटें आती पूरे देश में वह चार सू के पार निकल जाते यह RSS की देन रही कि RSS का सपो फूट भी थी और फूट का सबसे बढ़ा कारण एक तो छत्रीय फैक्टर अलग हुआ कि ठाकरों में एक राष्टी अस्तर पर एक यूनिटी बन गई कि बीजेपी को अगर हम नहीं हराएंगे तो हो सकता यह यहां के योगी आगे आदित नाज जी को ही किनारे लगा दे श सम्मिधान चेंज हो जाएगा और उस पे जो है जनता इफेक्टेड हो गई और उसके जो हमारे दलित भाई अनसुचित जन जाती के लोग थे वो क्या बोलते हैं उसमें गलत इन्वार्मेंट में वो लोग बैग है उसके वजह से सम्मिधान और आरक्षण को लेकर जो नेरेटिव चला वो बीजेपी के लिए घात अक्सा बिल्कुल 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 इसमें कोई दोरा नहीं है यह गलत है बिपक्ष के द्वारा गलत अवेर्निस फैला गया जिसके वजह से जनता का मन में थोड़ा सा वह होगा था कुछ लों का ये कहना है कि बीजेपी के अंदर जो भीतर घात हुई इनकी अपने लोगों नहीं बीजेपी के खिलाफ वोट करवाने का काम किया आपको लगता है कि यह कुछ फैक्टर भी लिए किया है क्योंकि जब भी करेकरता जाते हैं किसी मनत्री के पास या किसी का अधिकारिय। लोड नहीं लेता है, जिसके वज़े से करिकर्था-ाओं क crafted मन कैसो हो थाल भारती जनता PvdK करिकर्णाय से कना तो करना तो當然 काूँ हो जाता है। वह तो वहीं से बाता हां दिआन्दी से काम नहीं होता हूं ना तहसील पर काम होता है। ना थाने पर काम होता है, ना चौकी पर काम होता है, किसी के पहरी भी लेकर जाते हैं तो इंस्पेक्टर सुनता नहीं है, ना SDM सुनता है, ऐसे इस तरीके से तमाम भारती जनता पार्टी के करेकरताओं को, करेकरताओं का मनोबल डाउन हुआ, जिसके वज़े से करेकरता भी में इस चुनाव में जो दूरी बढ़ी जो दूरी बनी उभी एक प्रमुख नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है कई संग से और भारतिय जनता पार्टी की कभी दूर दूरी होई अचाथ इसी मुद्दे पर हमने तमाम लोगों से बाचीत करने की कोशिश की mix reaction यहां पर देखने को मिला और जाहिर से बात है कि BJP की सीटे कम हुई है उत्तर प्रदेश में लेकिन किंद्र में BJP की सरकार बनी है हला कि BJP हार की समिक्षा कर रही है और जल्दी जो UP में सीटे कमाई BJP की आदी सीटे हो गई उसके पीछे की असल वजह क्या रही चुकि तीन लिवल का सर्वे बीजेपी करा चुकी है और जल्दी वो सर्वे जो बीजेपी का आला कमान है उसको सब्मिट भी की जाएगी